आप सबने यूट्यूब पे एक अगेडमी नाम का चैनल देखा हुएगा जो यू-पी-ए-स पाइरेंट्स को आई-स बनने की कोचिंग देता है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वह बच्चों को आई-स बनाने के नाम पर कैसे जूट पढ़ा रहे हैं और उन बच्च राश्ट राजाते कृष्णर राया उनको धोखे से अटाया और इस धोखे में उन राजा का जो मंत्री था पुर्नया उसकी कहानी आगे आएगी उसने भी हैदर अली का साथ दिया और यहीं नहीं हैदर अलीने उनको हटाने के बाद गद्दी से राजपरिवार के सभी लो और आपको मालूम है rocket artillery के अंदर सबसे पहले शुरुवात वो इनके दुवारा करी गई थी रॉकेट और इन सब की जो है इंडिया की जो साइस थी रॉकेट साइस थी उससे इंस्पायरों के जो है यहां पे बनाए गई है और साथ में अब्दूल कलाम ने यह भी लिखा थ पहली बात अब्दूल कलाम जो थे वह इस्टोरियन भी हो गए क्या और यह जिस किताब का नाम ले रहा उसके पेज नंबर 37 और 40 पर चार बार टीपू का मैंशन है उस पूरी किताब में भी कहीं एपी जदूल कलाम यह नहीं कह रहे कि टीपू सुल्तान ने rocket science की discovery की थी औ अगर discovery की भी थी माल लिया तो उसको हिंदू महिलाओं का बलफकार करने का लाइसेंस मिल गया हिंदू के मंदिर तोड़ने का लाइसेंस मिल गया और जो यह कह रहा है कि एपी जदूल कलाम कह रहे हैं कि हम अपने हीरों को भूल गए हैं तो अरे भहिया काफिरों की हत्या क करने वाला उनके मंदिरों को तोड़ने वाला मुसल्मानों का तो हीरो हो सकता है पर हम हिंदू का हीरो कब से हो गया तीपूल सुल्तान जो है वो सेल्फ रेस्पेक्ट और पैक्ट्रोइजम के लिए जाने जाते थे उन्होंने एक बात बोली थी जो काफी फेमस है कि मैं ब जो फ्रेंच थे जो भारत में अपना राज इस्थापित करना चाहरे थे उनसे मदद मांग रहा था तो टीपू जो खुद फ्रेंट पावर से मदद मांग रहा है वो फ्रेंट फोर्स का दुसमन कैसे हो सकता है जैसे कि आप सब को ना पता हो दो अपरेल 1797 को टीपू ने एक फ्रेंसिस रिपंड नाम का फ्रेंच अधिकारी था उससे फ्रेंच नेशन और अपने बीच एक दोस्ती का लेटर ड्राफ्ट करवाया जिसमें टीपू ने लिखवाया कि जो ब्रिटिश टेरिटोरियल पोजेजन है वो खतम हो जाएगा और आधा देश किले और दुक स् यहां उनसे बंदत मांगी थी उन्होंने लिकर को जो है वह बैन कर दिया था पूरी तरीके से दारू कर दी ने इस लिखा ब्लाउज है जो कि केरला के लोवर कास्ट मुमेन के लिए बिजवाय थे और यह बात है जो कि एक अमने फेमस हिस्टॉरियन है नरा सिमा जी एनवी नरा सिमा उनके दुवारा यह बात बताए गई है पहली बात तो देर वास नो सच बेन इन फेक्ट आप केरल की पूरी सालों में और इस प्रोपोगेंडा पर लिखी जितने भी आर्टिकल फार्टिकल आप पढ़ लीजिए उनमें आप देखेंगे कहीं पर भी किसी हिस्टोरिकल एविडेंस का मेंशन नहीं मिलेगा अब जब इस फिक्ष्णल ब्रेस्टेक्स का मेंशन आई गया है तो आप पहानी है फिक्ष्णल स्टोरी जो है यह एबजर्ड सी इसका जो ऑथर है उसका नाम है टी मूरली जो खुद को चित्रकरन कहता है अब जब आप इसका ब्लॉग देखेंगे तो आप देखेंगे कि यह ना कितनी एंटिपथी है इसके दिमाग में हिंदूों के लिए कितनी हेट्रेड भरी पड़ी है कि इसने माता सरस्वती पे एक ब्लॉग लिखा है उस ब्लॉग में यह क्या लिखता है यह अब सब्द का सिनोनिम टी मूरली लिखता है कि चूकि यह भगवान के परती पागलपन बढ़ता जा रहा है तो सोचा कि it is relevant to think about breast size of सरस्वती the brand name of bras and panties which she uses अपने ब्लॉग में आगे पूछता है कि how many penises and vaginas the gay god Vishnu of Brahmin says और एक बता हूं इतना सब इतना वलगर मतलब इसके बारे मैं क्या ही कहूं मैं यह सब लिखने के बात भी यह जिंदा है जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं इसी दुनिया में कार्टून बना देने पर किसी के लोगों को न मार दिया जाता है धिन दहारे गोलियों से भून दिया-जाता है। पर खेर हम तो हिंदू जो हैं वो इंटोलरेंट होते हैं तो हम क्यों किसी को मारेंगे ये बलाउज भीजवाने वाली बात पर मैं आपको बता दूँ टीपू सुल्तान इतना बड़ा नारिवादी था कि जब इसने केलिकट पर हमला किया तो इसने कहा कि तुम लोग बड़े टीपू कह रहा था यह कुछ भी नहीं केरल का जो मैट्रियार्केल सिस्टम ता उसकी मौकरी थी क्योंकि जो वैक्ती हिंदू महिलाओं को अपने हरम में रेप के लिए रखता है वह ग्यान दे रहा है यहां पर टीपू सुल्तान के कुछ एक्शन थे जो कि ऐसे बताए जा और ऐसा बोले जाता है कि उन्हेंने कुछ टैंपल से जो कि इंदू टैंपल से उनको डिस्ट्रॉय करें ऐसा भी कुछ चार्ज़ते जो कि उनके ओपर लगाया क्याते हैं हाला कि यह जो स्टेट्मेंट यहां पर लिखावा है यह जो पूरा का पूरा यह जो मैंने अभी कादिर को एक लेटर लिखा उसमें वो लिखता है कि 12,000 हिंदूों को कनवर्ट करा है मैंने जिन में बहुत सारे नंबूदरी ब्रामध थे और मेरे इस अचीवमेंट का जोर सोर से परचार करो और तुम भी अपने यहां के लोकल हिंदूों को लाओ और कनवर्ट करो यहां और मैं डिटर्माइंड हूं कि उनको भी बहुत जल्दी कनवर्ट कर दूंगा और ऐसा करने को मैं जिहाद समझता हूं अब आप सोच रहोंगे कि मेरे सोर्सिस क्या है तो सोर्से से सेलेक्टेड लेटरस ओफ टीपू सुल्तान बाई विलियम किर पैट्री एक बहुत ही फ पैट्रीपू सुल्तान को कभी भी जो है वह ऐसा नहीं हुआ कि उनको इस तरीके से ऑपरेशन जेलना पड़ा कई सारे 90% जो भी उनको दान मिला करता था वह हिंदू मंदीरों को दिया करते इस बात का सोर्स क्या है जिस प्रोफेसर का यह नाम ले रहा है जिसका जर्णल ह हमको चिपका रहा है वह कुल पांच पन्ने का जर्णल है उसके अंदर भी जूट को प्रूफ करने के लिए कोई एविडेंस नहीं दिया गया है और इस पूरे जर्णल में जो भी दो चार कोट किये गए हैं उनके मैं नाम बता दूं कि इनको यह प्रोफेसर कोट कर रही है पहला है दा ग्रेट इस्टोरिय निर्फान हभीम दूसरा है मोहिबूल हसन तीसरा है विलियम डेल रिंपल अब मुझे नहीं लगता है कि जो प्रोफेसर इन इस्टोरियंस को इन जूटों को कोट कर रही है उसकी लिखी बात पर भी हमें बात करनी चाहिए जैसे कि आपको ब्रामण जो थे वो अवध्यमाने जाते थे इसलिए ब्रामणों को एक राज्य से दूसरे राज्य में दूत बना कर भी भेजा जाता था अब टीपू को अपने हिंदू सब्जेक्स में इतना इंट्रेस्ट था कि इसने कैलिकट में 200 ब्रामणों को पकड़के जबरदस्त इतना त्याचार किया टीपू ने कि ब्रामणों ने उस समय दूत बनकर जाने से ही मना कर दिया और आपको लगता हो कि सिर्फ ब्रामणों का कनवर्जन हुआ तो नहीं पनमपनत छत्रिय परिवार के राजा को भी कनवर्ट कराया जो तीचेरा थे प्रिंसिपल नायर थे उ अर्केलोजिकल डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया के दुवारा जिसके अंदर यह बताया गया है कि वह हमेशा धान रखा करते थे इस चीज़ का कि किसी मंदिर को रिक्वार्मेंट है या नहीं यह स्पेशल प्रेयर जो है वह आपे हो रही है कि नहीं हो रही है करवाने को ल इसमें राक्षस होते थे तो यह टीपू जो था यह उन राक्षसों का ना प्रो अल्ट्रा प्रो कुछ मैक्स वर्जन था ना वो रहा होएगा जब टीपू मरा तो इसके पूरे एरिया में सिर्फ दो ऐसे हिंदू मंदिर बचे थे जिनमें पूजा होती थी बाके के सारी म मंदिरों में पूजा बंद हो चुकी थी तोड़ दिये गए थे लेविश राइस करके एक हिस्टोरिया ने उन्होंने किताब लिखिया हिस्टरी ओफ मैसूर उसमें वह बताते हैं कि बाइस सेवेंटीन नाइन्टी सतरा सो नभ्य तक वेल्थ एवरी हिंदू टेंपल वास यानि टीपू ने सतरा सो नभ्य आते आते जितने भी हिंदू मंदिर थे सबकी संपत्ति कर ली ती जब्द कर ली थी तो और यहां पर महत्मा गांदी जी ने भी यंग इंडिया के लिखा था कि टीपू वाजन एंट एंबोडिमेंट और हिंदू-मुसलिम यूनिटी तो म पारे में लिखा हुआ है अब डेखो सब्सकति ने के बाहत्तमा गांदी कमसे इस्टोन होगे बाई हो महत्मा गांदी ने लिखा तीक हुल्कम नृथ निखा तो टीके गांदी थी ने censer के लिखए उनके basis पर जज़ करें या मुहंदास गांधी ने जो लिख दिया उसके basis पर जज़ करें तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गए होगी कि वह एंटी हिंदू थे या फिर है प्रो हिंदू थे उस सारी जानकरी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है तो उम्मीद कर पढ़ लिया और एक पांच पन्नों का जर्नल पढ़ लिया और आप बन गए इंटलेक्चुल पर उपर से देखिए चोरी और सीना जोरी का क्या एक्जामपल है कि इतना जूट पढ़ाने के बाद बलेटेंटली जूट बोलने के बाद यह वैक्ती बच्चों से कह रहा है क है आप चैनल को मैं उमीद करता हूं लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्स्क्राइब करेंगे किसी ने सही कहा था कि पहले ना लोग मर जाते थे आतमा भटकती थी अब ऐसा लग रहा हैं इन सर के जूट को देखने के बाद कि सर की आतमा मर गई है अब सर भटकरें पर सारी कि एक तरफ पर सर का जो नाम है न भूनेस सर ने उस नाम को पूरा चरी तार्थ किया है सर ने फेक्ट्स को ऐसा भून दिया ना कि वे जलगे राक हो गए हैं तो यह था टीपू सैतान या सुल्तान की सीरीज का तीसरा पार्ट आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में बत